हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम central university common entrance test 2021 के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस पढ़ेंगे, जो कि Msc Mathematics entrance paper के क्वेश्चंस हैं। प्रीवियस वीडियो में हमने कुछ क्वेश्चंस पढ़े थे और क्वेश्चन नंबर 30 तक पढ़ने थे, बट 28 पढ़ने के बाद हमारे पास कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से वीडियो रुक गई थी। तो यहाँ से इस, इस वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर 29 से 40 तक पढ़ेंगे। इसमें हमारे पास क्वेश्चन नंबर 29 है हमारे पास, the radius of convergence of the power series. Series जो है वो है समेशन ऑफ एन बराबर one to infinity N to the power N Z N is. तो इसकी हमें रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस निकालनी है। तो ये है हमारे पास ऑप्शन है 1 infinity 0 none of these. तो सॉल्यूशन करते हैं। ले if R is the radius of convergent, अगर आर रेडियस ऑफ कन्वर्जेंट है उस कंडीशन में आर को हम किस तरह से निकालते हैं, फॉर्मूला होता है limit n tends to infinity U N upon U N plus one. तो यहाँ से अगर हम देखें तो यू एन क्या है हमारे पास, इसके लिए यू एन क्या है, N to the power N, तो ये होगा N to the power N और ये होगा N plus one to the power N plus one, यानी यू एन प्लस वन। तो ये हो गया हमारे पास। यहाँ से देखें तो limit N to, to N tends to infinity N to the power N रहेगा। अगर जब हम इसमें से एन कॉमन लेंगे तो N to the power N plus one, अगर कॉमन लें तो N to the power N और नीचे आएगा N to the power N plus one upon one plus one upon N to the power N plus one. तो ये आ जाएगा हमारे पास। तो बेसिकली ये हमारे पास one upon N dot one upon one plus one upon N to the power N plus one. ये तो लिमिट एक फंक्शन फिक्स होती है जो कि ई होती है, बट अगर हम देखें तो ये एन है, तो यानी कि limit n tends to infinity जैसे जाएगा तो ये हमारे पास जीरो हो जाएगा। तो ये जीरो हो गया, यानी आर बराबर क्या है हमारे पास जीरो। तो रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस जो है वो जीरो है, यानी कि ये जो फंक्शन है ये इसकी कोई भी रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस नहीं है। इसका मतलब ये जो सीरीज है ये डाइवर्जेंट सीरीज है। तो ऑप्शन 3 जो है इसका करेक्ट आंसर है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 30 है हमारे पास। क्वेश्चन नंबर 30 क्या कह रहा है हमारे पास, इफ वाई बराबर a e to the power x plus b e to the power two x where a r b are arbitrary constant is a solution of, कौन सी differential equations के सॉल्यूशन होंगे। तो इसको सॉल्व करने के लिए देखते हैं वाई बराबर क्या है, a e to the power two x plus b e to the power minus two x. तो इसके लिए डेरिवेटिव निकाल लेते हैं, d y upon d x बराबर हो गया two a e to the power two x plus minus two b e to the power minus two x. Basically two arbitrary constant है तो हमारे पास दो टाइम इसको डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। तो टू टाइम डिफ्रेंशिएट कर ले, सेकंड टाइम डिफ्रेंशिएशन पर d square y upon d x square equal to four a e to the power two x plus four b e to the power minus two x. अब अगर हम यहाँ पे फोर कॉमन ले लें तो ये हो गया a e to the power two x plus b e to the power minus two x, जो कि हमारे पास क्या है वाई, तो यानी फोर वाई ये हो गया। D square y upon d x square equal to four y, या हम कहें d square y upon d x square minus four y equal to zero इसका करेक्ट आंसर है। तो आर्बिट्रेरी differential equation जो है, इसकी differential equations जो है वो basically d square y upon d x square minus four y equal to zero जो है ये इसका करेक्ट आंसर है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 31 है हमारे पास, the ring M of three cross three matrix with element from the set of real numbers, the two operation in the ring M are usual addition and multiplication of matrix, then M is. Option है commutative ring with zero divisor without unity, non commutative ring with zero divisor with unity, commutative ring, ring with unity and field. तो यहाँ पे हम देखते हैं पहले कम्यूटेटिव रिंग की definition. A ring which is commutative is called commutative ring, यानी जिसमें ए बी बराबर बी ए हो, for all A B belongs to R, यानी रिंग्स के जो एलिमेंट है उसके लिए, तो उस कंडीशन में हम कहेंगे कि जो रिंग है वो कम्यूटेटिव रिंग है। बट अगर हम मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन की बात करें तो मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन जो है वो कम्यूटेटिव नहीं होता। Matrix multiplication A B not equal to B A होता है। तो इस कंडीशन में हमारे पास जो रिंग होगी मैट्रिक्स की वो कम्यूटेटिव नहीं होगी। तो ये हो गया हमारे पास, ये ऑप्शन फर्स्ट ऑप्शन जो था वो इनकरेक्ट हो गया। अब जीरो डिविजर रिंग क्या होती है? An element of a ring R is called left zero divisor if there exist a non zero x in such that a x बराबर जीरो। तो यहाँ पे देखें, in the ring of n cross n matrix over an integer domain the zero divisor are precisely the matrix with determinant zero. तो यहाँ से हम कह सकते हैं फॉर यूनिटी, यानी उसके कोई भी हमारे पास ए एक्स बराबर जीरो मिल जाता है तो इस तरह से हम कहेंगे इसके लिए जीरो डिविजर होता है और यूनिटी जो है वो एलिमेंट होता है। तो इस कंडीशन में हम कहेंगे कि जो ये मैट्रिक्स होता है ये हमारे पास M cross M three cross three का मैट्रिक्स जो होता है वो होता है commutative ring with unity, commutative ring with unity, sorry commutative not नहीं होता, non commutative ring with zero divisor with unity. तो ऑप्शन 2 जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसके लिए, क्योंकि कम्यूटेटिव तो हम पहले ही चेक कर चुके हैं, कम्यूटेटिव नहीं होता है, तो non commutative ring with zero divisor with unity इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 32 है, वो है हमारे पास four matrix, for the matrix A, जो मैट्रिक्स है 0 0 1 2 1 1 1 1 1, A inverse is given by, किस तरह से दिया जाएगा, ए इनवर्स को हम किस तरह से दे सकते हैं, ये हमारे पास क्वेश्चन है।
तो यहाँ पे A square plus two A plus three I, A square minus three I और ए स्क्वायर माइनस टू ए और A square minus two A minus I, ये इसके ऑप्शन है। तो ए बराबर क्या दिया हुआ है हमारे पास, zero zero one two one one A one one one. तो पहले हम इसकी आइगन वैल्यू निकालते हैं या फंक्शन निकालते हैं, क्योंकि क्ले हैमिल्टन थ्योरम क्या कहती है, अगर हमारे पास इस तरह का फंक्शन है, उसकी आइगन वैल्यू के लिए जो फंक्शन है वो है suppose lambda one, lambda two, lambda three, उसके आइगन वैल्यू है। देन, देन हमारे पास ये तो हमारे पास lambda minus lambda one, lambda minus lambda two या लैम्डा माइनस लैम्डा थ्री, या हम कहें A minus A one, sorry A minus lambda one, A minus lambda two, A minus lambda three जो है उसका एक सॉल्यूशन होगा, इक्वल टू जीरो एक सॉल्यूशन होगा। तो ये हुआ ए माइनस लैम्डा आई निकाला हमने, तो यहाँ से सिंपली इसकी हमने आइगन वैल्यू निकाल ली। आइगन वैल्यू निकालने के लिए माइनस लैम्डा के इसके करस्पॉन्डिंग ओपन किया है इसको, इस रो के, तो ये हो गया minus lambda one minus lambda one minus lambda one और वन वन, ये हो गया वन के करस्पॉन्डिंग क्या तो two one minus one minus lambda one open किया, ओपन करने पे ये आ गया हमारे पास minus lambda cube plus two lambda square plus lambda plus one. तो ये हमारे पास है। तो अगर ये हमारे पास आइगन फंक्शन आइगन वैल्यू के लिए फंक्शन है तो उस कंडीशन में minus A cube plus two A square plus A plus I बराबर जीरो, ये एक कंडीशन होगी। अब हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है ए इनवर्स। तो ए इनवर्स निकालने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसको आई की फॉर्म में इधर ले जाएंगे, तो आई बराबर क्या हो जाएगा, जैसे ही आई को हम यहाँ पे छोड़ के बाकी पॉइंट्स को इधर ले जाएंगे तो A cube minus two A square minus A, यानी आई को यहीं छोड़ा, बाकी को दूसरी साइड ले गए तो ये A cube minus two A square और ये प्लस का ये माइनस हो जाएगा। अब दोनों तरफ हमने क्या किया, ए इनवर्स का मल्टीप्लाई कर दिया। तो ए इनवर्स का मल्टीप्लाई करने पे ये हो जाएगा A A square plus two A minus I, sorry A square, दोनों तरफ हमने ए इनवर्स का मल्टीप्लाई किया है तो ए इनवर्स यहाँ पे ये A square minus two A minus I, तो ये हमारे पास करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा इसका। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है हमारे पास, let M transpose denote the transpose of M given that M बराबर three upon five, three upon five, X three upon five, where M transpose equal to M inverse, then the value of X is. M transpose पहले सबसे हमें एम ट्रांसपोज निकालना है, उसके बाद एम इनवर्स निकालना है। तो पहले हम एम, एम इनवर्स निकालने के लिए मोड ऑफ एम जरूर होता है, क्योंकि एम इनवर्स क्या होता है, one upon mod M and M sorry A one one जो करते हैं उसका ट्रांसपोज, ये हो गया हमारे पास, या ए थीटा लिख, लिख सकते हैं इसको, ये हो गया हमारे पास। तो मोड ऑफ एम बराबर क्या है, nine upon twenty five minus three upon five x, क्योंकि मोड ऑफ एम बराबर सिंपली इधर से मल्टीप्लाई करो माइनस ये टर्म, तो ये मोड ऑफ एम आ गया। सो एम इनवर्स बराबर होगा हमारे पास वन अपॉन मोड एम। और इसके लिए क्या किया हमने, जो इनके वेक्टर्स के थे टू क्रॉस टू में हम निकालने के लिए क्या करते हैं, सिंपली जो थ्री अपॉन फाइव को थ्री अपॉन फाइव ही रखा, थ्री अपॉन फाइव को थ्री अपॉन फाइव रखा, बाकी इन वाली वैल्यूज की साइन चेंज कर देते हैं। तो साइन चेंज करने पे ये आ गया हमारे पास। और एम ट्रांसपोज क्या होगा, इसका ट्रांसपोज निकालते हैं तो रो को कॉलम में चेंज करना है, three upon five, three upon five, ये थ्री अपॉन फाइव नीचे आ गया, एक्स ये चला गया और ये थ्री अपॉन फाइव ये नीचे आ गया। अब हमारे पास जब ये आ चुका है तो अब यहाँ से हम कंपेयर कर रहे हैं, तो ए इनवर्स बराबर क्या हो जाएगा, ये हो गया हमारे पास। सिंपली इसका हमने जो ये वाली टर्म थी हमने उसमें से थ्री अपॉन फाइव को कॉमन ले लिया, three upon five, three upon five minus x, ये हो गया हमारे पास। और ये टर्म हो गई हमारे पास, यहाँ से ये टर्म आ चुकी है, तो ये हमारे पास बेसिकली इसका हमने अंदर मल्टीप्लाई कर दिया, अंदर मल्टीप्लाई करने पे हमारे पास ये टर्म आ जाएगी। अब हम कंपेयर करेंगे, तो कंपेयर करने के लिए हमने सिंपली इसको इसको उठा लिया, इसको इसको उठाने के दोनों को कंपेयर किया, तो कंपेयर करने पे हमारे पास x बराबर ये टर्म आ गई, जो कि किसी भी ऑप्शन में हमारे पास मैच नहीं खाती, किसी भी ऑप्शन में मैच नहीं खाती। तो हो सकता है इस क्वेश्चन के ऑप्शंस जो हो और गलत हो, ऑप्शंस जो हो गलत हो, और मे बी मैं कहीं पे गलती कर रहा हूँ, हो सकता है कहीं मैं, मैं भी मिस्टेक कर सकता हूँ। तो इसमें हो सकता है आप एक बार चेक कर ली, कर लीजिएगा, हो सकता है मैं भी इसमें मिस्टेक कर रहा हूँ। अब friends question number thirty four, question number thirty four क्या है हमारे पास, the linear program problem maximum z बराबर minus x plus two x two, minus x one plus x two less than equal to one, minus x one plus two x two less than equal to one, और एक्स वन की वैल्यू जो है वो जीरो से फाइव के बीच में और x two greater than zero. तो ऑप्शन है multiple optimal solution, unique optimal solution, no solution, unbounded solution. तो इसको सॉल्व करते हैं। तो इसको सॉल्व करने के लिए हम ग्राफिकली मेथड लगाते हैं। ग्राफिकली मेथड के लिए हम क्या करते हैं, टू डी ग्राफ बना रहे हैं, क्योंकि टू डी में है तो हम यहाँ से बना सकते हैं। तो ये minus x one plus x two less than equal to one. सबसे पहले ग्राफ बनाने के लिए हम क्या करते हैं, जो इनइक्वलिटी होती है उसको इक्वेशन में चेंज करते हैं, यानी minus x one plus x two equal to one, और सेकंड है तो वो हो जाएगी minus x one plus two x two equal to four. ये हो गया हमारे पास। और साथ में यहाँ पे देखें तो एक्स वन बराबर जीरो एंड एक्स वन बराबर फाइव। जो भी inequality less than equal to sign हो, greater than equal to sign हो, उनको हटा के सिर्फ इक्वेशन में चेंज कर लेना है। इक्वेशन में चेंज करने के बाद अब हम देखते हैं, इनको पुट करते हैं।
तो यहाँ पे अगर पहले इक्वेशन को देखें तो एक्स वन बराबर जीरो पुट करते हैं तो एक्स टू बराबर वन आता है, यानी कि वन और एक्स वन बराबर जीरो यानी ये वाला पॉइंट, सॉरी ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट आ गया। और जब हम एक्स टू बराबर जीरो पुट करते हैं तो एक्स वन बराबर माइनस वन आता है, यानी ये वाला पॉइंट। तो इस तरह से एक लाइन बन जाएगी। तो ये हमारी फर्स्ट लाइन हो गई। सेकंड लाइन जो है वो minus x one plus two x two less equal to four. अगर एक्स वन बराबर जीरो पुट करें तो एक्स टू बराबर हमारे पास टू आता है, यानी कि इससे ऊपर ये वाली पॉइंट आ चुकी है। अगर अगर हम एक्स टू बराबर जीरो पुट करें तो एक्स वन बराबर माइनस फोर आएगा, तो ये माइनस फोर आएगा। तो इन पॉइंट्स को हमने मिला दिया, तो ये हो गया हमारे पास। अब इनको मिला दिया और साथ में ही हमारे पास ये बना एक्स वन बराबर फाइव, तो एक्स वन बराबर फाइव जो लाइन थी, एक्स वन बराबर फाइव, इसकी वजह से जो लाइन आई वो हमारे पास ये आ चुकी है, और एक्स वन बराबर जीरो ये रहा। तो ये हमारे पास बेसिकली ये ये इनमें से कोई रीज़न हो सकता है, अभी हमने रीज़न बताया नहीं, तो हम पहले हम इसके एरिया निकालते हैं। तो अगर देखें यहाँ पे हम जीरो जीरो पुट कर रहे हैं, यानी कि ये पॉइंट वैल्यू पुट कर रहे हैं, ओरिजिन ओरिजिन पुट कर रहे हैं, तो ओरिजिन पे अगर सेटिस्फाई कर रहा है, ओरिजिन को देखें तो zero zero less than zero, यानी कि ओरिजिन की तरफ है, यानी कि इसका जो एरिया है ओरिजिन की तरफ है। इस पर भी अगर जीरो जीरो पुट करें तो ये भी सेटिस्फाई कर रहा है, यानी इसका एरिया भी, सॉरी ये पहले वाले का था, और ये इसका एरिया भी जीरो जीरो और इसका एरिया भी जीरो जीरो दोनों पे। और अगर हम इस पर पुट करें तो इस पर हम पुट नहीं कर सकते, लेकिन एक्स वन बराबर फाइव पे इस पर पुट कर सकते हैं, तो इसके लिए भी ये एरिया है। और इसके लिए हम एक्स वन के लिए ये वाला पॉइंट देखें या वन वन देखें तो वन वन के लिए हमारे पास सपोज वन वन, तो zero less than one correct है, यानी कि इस इस तरफ का पॉइंट। तो इस तरह से ये एरिया जो आया हमारे पास वो यहाँ से चल के, यहाँ से चल के, ये चल के आ गए हमारे पास, और ये ये पॉइंट आ गए हमारे, ये एरिया जो आ गया वो आ गया फेजिबल रीजन, यानी फेजिबल रीजन है इसका। तो इसके मतलब अनबाउंडेड सॉल्यूशन नहीं हो सकता, क्योंकि फेजिबल रीजन है, फेजिबल बाउंडेड है और ये बाउंडेड भी है, तो फेजिबल बाउंडेड है तो इसका सॉल्यूशन जो होगा बाउंडेड होगा। नो सॉल्यूशन नहीं कह सकते क्योंकि सॉल्यूशन एग्जिस्ट करेगा, क्योंकि हमारे पास फिजिबल रीजन मिल गया उसके पॉइंट्स है हमारे पास। यूनिक सॉल्यूशन और मल्टीपल सॉल्यूशन के लिए हमें इसके पॉइंट्स पे वैल्यू देखनी होगी। तो इसके जो पॉइंट है उनको हम सिंपली इन इक्वेशन की हेल्प से, मैं इसमें सब कुछ क्लियर पूरा करके नहीं बता रहा हूँ क्योंकि इसके लिए मैं अलग से वीडियो बना चुका हूँ। इन्हीं की हेल्प से सारे पॉइंट्स देखते हैं और सारे पॉइंट्स देखने के बाद ये हमारे पास पता चलता है पॉइंट्स जो है वन ऑफ टू के फर्स्ट और सेकंड लाइन के जो है इसके और इसके लिए जो है टू थ्री फाइव और इसके फाइव सिक्स, तो इन पॉइंट्स पे और फाइव जीरो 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 यानी five zero and zero zero इन पे सभी पे वैल्यू देखते हैं। तो यहाँ पे हम देखते हैं यहाँ पे फोर और यहाँ पे फोर, दो जगह पे वैल्यू जो है वो फोर आई है। There are two optimal solution. अब फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे पास एक प्रॉपर्टी होती है, अगर किसी भी पॉइंट्स पे किसी भी उसमें दो ऑप्टिमल सॉल्यूशन मिल जाए फिजिबल रीजन में तो उस पर infinite number of multiple solution होते हैं। यानी कि अब जैसे ये हमारे पास कौन सा टू थ्री टू थ्री ये पॉइंट था हमारे पास बेसिकली, और सेकंड था फाइव और नाइन टू ये। तो इस लाइन के जो सारे पॉइंट थे उन पे हमारे पास ऑप्टिमल सॉल्यूशन होगा। ये हमारे पास जब हम कॉन्वेक्स सेट में हम पढ़ते हैं लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम में, तो उसमें हम इसको प्रूव भी करते हैं। यहाँ मैं इसको प्रूव नहीं दिखाऊंगा। तो इस तरह से इसके infinite, infinite number of solution exist करेंगे। ये हो गए हमारे पास क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है। Question number thirty five, the value of integral z minus iota equal to two z square plus four d z is, option है zero pi pi by two and infinity. तो ये हमारे पास पहले इसका सर्कल बनाते हैं हम, जेड माइनस आयोटा बराबर टू दिया हुआ है, सॉरी पहले इसके सर्कल बनाएंगे तो इसके सर्कल के लिए हम सिंपली जेड बराबर जीरो पुट, इसको जीरो पुट करें तो हमारे पास आयोटा आता है, यानी कि आयोटा एंड जीरो इसका ओरिजिन है, तो जीरो यहाँ से और टू रेडियस का एक सर्कल बना दिया हमने। अब ये बना दिया सर्कल तो हमारे पास इस तरह का एक सर्कल बन गया। अब यहाँ पे जेड स्क्वायर प्लस फोर कहाँ कहाँ जीरो हो सकता है, तो जेड ये हो सकता है z z square plus four equal to zero है, जेड बराबर प्लस माइनस टू आयोटा पे। अगर प्लस टू आयोटा देखें तो ये यहाँ रहा जो कि सर्कल के अंदर है, माइनस टू आयोटा देखें तो ये बाहर है। तो ये हमारे पास इसको लिख सकते हैं one upon z plus two iota one upon z minus two iota. अब जो कि हमारे पास बाहर है, तो चूंकि कोची इंटीग्रल फॉर्मूला क्या होता है, कोई एट अगर ए बराबर अंदर है इस पे टू आयोटा जैसे इसके अंदर है, तो उसके लिए हम कोची इंटीग्रल फॉर्मूला लगाते हैं, integration of f z z minus a n to the power n plus one d z बराबर two pi iota upon n factorial f n z zero. तो यहाँ पे अगर देखें तो ये टर्म जो है हमारे पास, ये टर्म, ये टर्म तो एफ जेड हो जाएगी और ये हो जाएगी हमारे पास z minus a to the power n plus one वाली। तो z minus a to the power यानी यहाँ पे पावर क्या है वन, तो ये एन बराबर क्या आ गया इसमें जीरो, क्योंकि एन प्लस वन होता है। ये हो गया हमारे पास। तो एफ जेड बराबर ये रहा, एन बराबर zero, so f two iota बराबर एफ टू आयोटा इसमें सिंपली वैल्यू पुट की एक ही, तो ये हो गया वन अपॉन फोर आयोटा, ये हो गया। और एफ ये हो गया। तो यहाँ से हम ये वैल्यू तो हमारे पास एफ टू आयोटा की आ चुकी है। तो अब कोची इंटीग्रल फार्मूला की हेल्प से टू पाई आयोटा का मल्टीप्लाई करना है अपॉन एन फैक्टोरियल, तो two pi iota into one upon four iota और एन फैक्टोरियल जीरो फैक्टोरियल की वैल्यू वन होती है। अब यहाँ पे अगर हम देखें तो आयोटा से आयोटा कट जाएगा, टू से ये टू हो जाएगा, तो पाई बाई टू इसका करेक्ट आंसर आ गया। अब friends question number thirty six, question number thirty six क्या कहता है हमारे पास, लेट एफ वेक्टर बराबर two x z i cap minus x z plus y square k cap, the value of triple integration या हम कहें वॉल्यूम एफ वेक्टर और d V, where V is the region bounded by the surface x बराबर जीरो, वाई बराबर जीरो, वाई बराबर सिक्स, जेड बराबर एक्स स्क्वायर एंड जेड बराबर फोर एच। तो इसके लिए इसका सॉल्यूशन हम करते हैं। तो ये हमारे पास इसका सॉल्यूशन Mod of F vector, sorry integration of F vector d V. तो एफ वेक्टर बराबर क्या है, two x z iota minus x j plus y square k और d x d y d z, क्योंकि डी वी जो होता है वो basically d x d y d z होता है। तो ये हो गया हमारे पास। अंदर इसका अलग अलग से मल्टीप्लाई करते हैं, two x z iota d x d y d z minus x d x d y d d z और j plus y square k d x d y d z. अब लिमिट अप्लाई करते हैं, तो लिमिट हमारे पास दी हुई है, अगर देखें तो हमारे पास यहाँ से पहले सबसे पहले x की हम लिमिट अप्लाई कर रहे हैं, तो x की लिमिट अप्लाई करेंगे तो x बराबर जीरो टू और यहाँ से अगर देंगे तो x बराबर रूट जेड, तो x बराबर जीरो टू, x बराबर रूट जेड, जेड बराबर जो हमारे पास दिया हुआ है जेड बराबर, क्योंकि x बराबर जीरो है तो x बराबर जीरो पे जेड भी जीरो होगा, तो यहाँ से जेड बराबर जीरो टू फोर ये हो गया और y बराबर जीरो टू सिक्स। तो इस तरह से हम इसकी लिमिट सिंपली पुट कर सकते हैं, या हम ऐसे ही पुट कर सकते कर, कर सकते थे कि जेड बराबर जीरो टू एक्स स्क्वायर और लिमिट को चेंज भी कर सकते हैं, तो उससे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता हमारे पास। तो हमने इस तरह से वैल्यू पुट की है इसकी, ये सारी जगह लिमिट है हमारे पास, से, सेम लिमिट हर जगह है, सेम लिमिट हर जगह है। तो यहाँ से ये हो गया हमारे पास। अब पहले सबसे पहले डी एक्स के करस्पॉन्डिंग इंटीग्रेशन किया, तो डी एक्स के करस्पॉन्डिंग इंटीग्रेशन करने पे ये, ये टर्म आती गई हमारे पास। लिमिट अप्लाई कर दी, कर दी, लिमिट अप्लाई करने पे हमारे पास ये टर्म आ चु-, आ चुकी है। और उसके बाद सिंपल फिर से हमारे पास वाई के जेड के करस्पॉन्डिंग किया, तो जेड के करस्पॉन्डिंग करने पे ये हमारे पास टर्म आ चुकी है। तो जेड के करस्पॉन्डिंग करने के सबसे और उसके लास्ट सबसे बाद में वाई के करस्पॉन्डिंग किया, तो वाई के करस्पॉन्डिंग करने पे हमारे पास इस तरह से ये इसका एक सॉल्यूशन आ जाएगा। तो फ्रेंड्स ये आप इजीली कर सकते हो। तो मैंने इसको ज़्यादा समझाया नहीं है क्योंकि इंटीग्रेशन है, इंटीग्रेशन हर कोई जानता है। तो यहाँ पे हमारे पास सिंपली इस तरह से क्वेश्चन सॉल्व किए जा सकते हैं। अगर आपको क्वेश्चंस में किसी तरह के डाउट्स हो या पीडीएफ चाहिए आपको पढ़ने के लिए तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। मेरा WhatsApp नंबर है nine four six zero six eight nine seven six one. इस पर WhatsApp करना है, कॉल नहीं करना है। अब फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, the general solution of the differential equation d square y upon d x square plus d y upon d x minus two y equal to zero is. Option है c one e to the power minus two x plus c two e to the power x, c e to the power minus two x, c one e to the power x, c two x plus c three x cube, c one e to the power two x plus c two e to the power x. तो हमारे पास सिंपली इसको सोल्व करते हैं। गिवन इक्वेशन जो है वो है हमारे पास d square y upon d x square plus d y upon d x minus two y equal to zero, ये हमारे पास इक्वेशन है। तो इसकी एक्सिलरी इक्वेशन जो होगी वो क्या हो जाएगी, सिंपली जहाँ पे भी इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं d square plus d minus two y equal to zero, जहाँ पे भी डी है वहाँ पे एम रिप्लेस कर देते हैं, तो ये हो गया m square plus m minus two, तो एम की वैल्यू जो है माइनस टू एंड वन। तो यहाँ से सी एफ जो हो जाएगा c one e to the power minus two x plus c one e to the power x, तो ये हमारे पास इसका करेक्ट आंसर आ गया।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty eight, which of the following is true. तो फ्रेंड्स इसमें से जो ट्रू है वो है हमारे पास Green's theorem in a plane is a special case of Stokes theorem. इसका प्रूफ जो है हम अलग वीडियो में बना के देंगे, क्योंकि इसका जो प्रूफ होगा एक लंबा होगा, तो उसको प्रूफ जो होगा वो हम अच्छे से एक नेक्स्ट वीडियो में बनाएँगे जिसमें हम अच्छे से इसको एक्सप्लेन करेंगे। Question number thirty nine, about the definite integral which one of the following is incorrect. तो इनकरेक्ट जो है वो है हमारे पास a to the power f b f x d x बराबर minus a to the power b f t d t, क्योंकि अगर हम वेरिएबल अंदर चेंज कर रहे हैं तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता जब तक हम उसकी लिमिट चेंज नहीं कर रहे। तो ये भी हमारे पास कुछ फंक्शन ऑफ टी आता है, यहाँ फंक्शन ऑफ एक्स आता है, सिंपली हम वैल्यू पुट करते तो वही फंक्शन आना चाहिए। अगर प्लस होता तो ये करेक्ट होता, तो इसका इस वजह से ये जो है इनकरेक्ट हो गया। बाकी अगर हम देखें a to the power b f x d x बराबर minus f x b to a, ये बी टू ए था इस तरह से, या एफ अगर a less than c less than b है तो उस कंडीशन में a to b f x d x बराबर हम लिख सकते हैं a to the power a to a to c limit को दो पार्ट में डिवाइड करके हम लिख सकते हैं। और सिंपली थर्ड फार्मूला जो होता है minus a to a f x d x बराबर अगर इवन हो तो उस कंडीशन में हम इस तरह से लिख सकते हैं एफ एक्स इवन हो, और ऑड हो तो उस कंडीशन में वो जीरो हो जाता है। तो इसके हम इसको हम सॉल्व करने की कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, सिंपली जो भी जिन्होंने भी इंटीग्रल इक्वेशन को अच्छे से पढ़ा है या नॉर्मली भी देखा है वो इनको सॉल्व कर सकते हैं। अब फ्रेंड क्वेश्चन नंबर चार फोर्टी है हमारे पास, which one of the following is incorrect. If a real valued function f is monotonic on a b then it is integrable on a b. Second, a real valued function, real valued bounded function f having a finite number of point of discontinuity on a b is not integrable on a b. Third option है if a is real valued function f is integrable on a b then f f square is also integrable on a b. Every real valued continuous function f on a b is integrable on a b, a b. तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे पास ये जो है ट्रू है, if a real valued function f is monotonic on a b, monotonic function है तो उस कंडीशन में एफ जो है वो इंटीग्रल फंक्शन होगा। A real valued function, third option देखें तो if a real valued function f is integrable on a b, कोई इंटीग्रल फंक्शन है ए बी पे तो उस कंडीशन में एफ स्क्वायर भी इंटीग्रेशन इंटीग्रेबल होगा, ये भी करेक्ट है। Every real valued continuous function f on a b is integrable on a b, तो ये भी करेक्ट है। तो ऑप्शन टू जो है वो इनकरेक्ट हो गया, तो ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Thank you friends.